हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, SSC ने MTS के Paper-1 के एग्जाम के लिए प्रोविजनल ADMIT CARD के बाद ओरिजिनल ADMIT CARD का लिंक अपने सभी रीजन के ऑफिशियल वेबसाइट पर ओपन कर दिया है। और अगर आप अपना ADMIT CARD DOWNLOAD नहीं कर पा रहे हो तो आज का ये video आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के इस video में SSC के कुछ रीजन के लिए ADMIT CARD कैसे डाउनलोड किया जाता है ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने जिस रीजन के लिए अप्लाई किया है उस रीजन के वेबसाइट को बुकमार्क करके रखा है तो आप डायरेक्ट अपने रीजनल वेबसाइट पर जाकर आगे का प्रोसेस करके अपना ADMIT CARD DOWNLOAD कर सकते हो। आगे का प्रोसेस मैं इसी video में आपको बताने वाला हूं। और अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो SSC MTS के किसी भी रीजन के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने के लिए सबसे पहले आपको इस पेज पर आना होगा। और यह है SSC के ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज। यहाँ पर आने के बाद आपको ADMIT CARD लिखा हुआ देखने को मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे आपके सामने SSC के सभी रीजन के बारे में इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगा। इसके साथ ही सभी रीजन के लिए यूआरएल भी आपको देखने को मिलेगा। तो आपको जिस रीजन के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करना है आपको उस रीजन का यूआरएल को क्लिक करना है। और जैसे ही आप उस रीजन के यूआरएल को क्लिक करोगे आप उस रीजन के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूं कि Eastern_Reagion के लिए ADMIT CARD किस तरह से डाउनलोड किया जा सकता है। तो Eastern_Reagion के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने के लिए आपको Eastern_Reagion के यूआरएल को क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप इस यूआरएल को क्लिक करोगे आपको इस तरह का एक मैसेज देखने को मिलेगा। इस मैसेज को आपको ओके करना है। और जैसे ही आप इस मैसेज को ओके करोगे आप SSC के Eastern_Reagion कोलकाता के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। और अगर आपने इस रीजन के लिए बुकमार्क करके रखा होगा तो आप आसानी से यहां तक पहुंच सकते हो। यहां आने के बाद आपको क्या करना है आइए आपको बताते हैं। यहां आने के बाद जैसे ही आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आओगे आपको ADMIT CARD DOWNLOAD करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ लिखा है डाउनलोड ADMIT CARD, आपको इस डाउनलोड ADMIT CARD लिखे हुए पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। और इस पेज को जैसे ही आप स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाओगे आपको MTS के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर लिखा है know your status and download e admit card of multitasking non technical staff paper 1 examination 2020। तो ADMIT CARD DOWNLOAD करने के लिए इसके नीचे एक लिंक दिया हुआ है, आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही इस लिंक पर यानी कि know your status and download e admit card पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। और इस पेज पर कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे मांगे जाएंगे, जैसे roll number, registration ID, candidates name, डेट ऑफ बर्थ। और SSC के Eastern_Reagion के लिए ADMIT CARD आप दो तरीके से डाउनलोड कर सकते हो। या तो आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर एंटर करके अपना ADMIT CARD DOWNLOAD कर सकते हो, या फिर आप अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ डाल के अपना ADMIT CARD DOWNLOAD कर सकते हो। दोनों में से किसी एक को एंटर करने के बाद नीचे दिए हुए सम को सॉल्व करके एंटर कर दें और एंटर करने के बाद नीचे नेक्स्ट लिखा हुआ है, आपको इस नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आपको इस एग्जाम से रिलेटेड सारा इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आपका रोल नंबर, आपका नाम, आपके फादर का नाम, आपका एग्जाम सिटी, एग्जाम डेट और एग्जाम का टाइम। तो चलिए मैं अपने एक व्यूअर का डिटेल डाल के आपको दिखाता हूं कि आप अपना ADMIT CARD कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने इसका रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया है और इस दिए हुए सम को सॉल्व करके एंटर कर दिया है। अब मैं नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा। जैसे ही आप नेक्स्ट को क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह के इंस्ट्रक्शंस खुल के आ जाएंगे। आपको इन सारे इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ लेना है। इन सारे इंस्ट्रक्शंस को पढ़ने के बाद आपको क्या करना है आइए आपको बताता हूं। तो इन सारे इंस्ट्रक्शंस को पढ़ने के बाद आपको ओके पर क्लिक करना है और जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे आपको multitasking non technical staff paper 1 examination 2020 का सारा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको अपना रोल नंबर देखने को मिलेगा, आपका रजिस्ट्रेशन आईडी देखने को मिलेगा, आपका नाम देखने को मिलेगा, आपके फादर का नाम देखने को मिलेगा, आपका डेट ऑफ बर्थ देखने को मिलेगा, आपको अपना एग्जाम डेट देखने को मिलेगा, रिपोर्टिंग टाइम देखने को मिलेगा और एग्जाम किस सिटी में है उस सिटी का नाम देखने को मिलेगा। और ADMIT CARD DOWNLOAD करने के लिए क्या करना होगा ये नीचे लिखा हुआ है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है click on roll number to download your e admit card, यानी कि ADMIT CARD DOWNLOAD करने के लिए आपको अपने रोल नंबर पर क्लिक करना होगा। तो जैसा कि मैंने पहले ही बता रखा है कि आप अपने एग्जाम डेट से 3 से 4 दिन पहले अपना ADMIT CARD DOWNLOAD कर सकते हो। तो अगर अभी से 3 से 4 दिन बाद आपका एग्जाम है तो आप अपना ADMIT CARD DOWNLOAD कर सकते हो। ADMIT CARD DOWNLOAD करने के लिए आपको रोल नंबर पर क्लिक करना होगा और जैसे ही आप रोल नंबर पर क्लिक करोगे आपके सामने आपका ADMIT CARD खुलकर आ जाएगा। आप वहां से डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हो। मैंने इस कैंडिडेट का ADMIT CARD DOWNLOAD करने का ट्राई किया लेकिन डाउनलोड नहीं हुआ। और ADMIT CARD DOWNLOAD नहीं होने का कारण ये है कि इस कैंडिडेट के एग्जाम में अभी 10 से 12 दिन का टाइम है, लेकिन अगर आपका एग्जाम 3 से 4 दिन के अंदर है तो आप अपना ADMIT CARD DOWNLOAD कर सकते हो। तो ये रहा SSC के Eastern_Reagion के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने का तरीका। तो आइए किसी और रीजन के लिए आपको ADMIT CARD DOWNLOAD करके बताते हैं।
SSC के किसी भी रीजन के लिए आप ADMIT CARD DOWNLOAD करना चाहते हो तो आपको इस पेज पर आना ही होगा। और अगर आपको इस पेज पर आने में कोई दिक्कत हो रही है तो आपको इस पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहां से सिर्फ एक क्लिक करके इस पेज पर आ सकते हो और इस पेज पर आने के बाद किसी भी रीजन के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD कर सकते हो। और किसी भी रीजन के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने के लिए आपको सेम प्रोसेस करना होगा। जैसे कि यहाँ आने के बाद आपको फिर से ADMIT CARD पर क्लिक करना होगा और जैसे ही आप ADMIT CARD पर क्लिक करोगे आपके पास फिर से इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा और इस पेज पर आपको सभी रीजन के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगा और इसके साथ ही आपको सभी रीजन का यूआरएल भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए इस बार Karnatka_Kerala_Region का ADMIT CARD कैसे डाउनलोड किया जाता है आपको बताता हूँ। तो इस रीजन के ADMIT CARD को डाउनलोड करने के लिए इसके यूआरएल पर क्लिक करना होगा और जैसे ही आप इसके यूआरएल पर क्लिक करोगे आप SSC के Karnatka_Kerala के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। और अगर आपने इसे बुकमार्क करके रखा है तो आप यहां तक डायरेक्ट पहुंच सकते हो। यहां पर पहुंचने के बाद आपको आगे का प्रोसेस मैं बताने वाला हूं कि आप आगे क्या करोगे। इस रीजन के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने का प्रोसेस Eastern_Reagion से थोड़ा सा अलग है, क्योंकि इस रीजन के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने के लिए आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाना होगा और नोटिस वाले कॉलम पर खोजना होगा कि SSC के MTS के लिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने का लिंक कहां पर दिया हुआ है। तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हो, यहां पर लिखा है admit card, click here to download admit card for multitasking staff MT exam 2020 paper 1। आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा और जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे आपको इस तरह का एक पेज देखने को मिलेगा। इसको स्क्रॉल करके आप थोड़ा सा ऊपर कर ले तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करना होगा। रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद नीचे आपको एक स्क्वायर बॉक्स देखने को मिलेगा जिसके सामने लिखा है I have noted the above instruction and I agree. आपको इस स्क्वायर बॉक्स पर टिक करना होगा और इस स्क्वायर बॉक्स पर टिक करने के बाद आपको डाउनलोड ADMIT CARD पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपका ADMIT CARD आपको देखने को मिल जाएगा। आप वहां से डाउनलोड करके प्रिंट आउट ले सकते हो। इन केस अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं जानते हो तो इसके लिए आपको नीचे ऑप्शन दिए गए हैं अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जानने के लिए। तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जानने के लिए आपको अपना नाम एंटर करना होगा, अपने फादर का नाम एंटर करना होगा और आपको अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करना होगा। इन तीनों को एंटर करने के बाद आपको सर्च पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करोगे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिल जाएगा।
आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि इन रीजन्स के लिए आप अपना ADMIT CARD कैसे डाउनलोड कर सकते हो। इसके बावजूद भी अगर आप अपना ADMIT CARD DOWNLOAD नहीं कर पा रहे हो तो आप मुझे डायरेक्ट Instagram पर मैसेज करना। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आज का ये video आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर दे ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। धन्यवाद।